हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। Kavya and Mumma vlog में आप सभी का स्वागत है आपका अपने चैनल में। तो देख रहे हैं यहाँ पर ये आया है फ़ैन, और ये आया है इसलिए क्योंकि मेरे किचन में ना फ़ैन नहीं था अभी तक। तो मतलब होता है ना कई बार फ़ैन नहीं रहता तो गर्मी में तो गर्मी लगेगी लगेगी ऑब्वियसली। और कई बार होता है कि गैस नहीं जल रही होती और भी एक्स्ट्रा काम बहुत सारे करने होते हैं। तो बस रोज़ रोज़ आज ले आएंगे कल ले आएंगे ऐसे करके आलस ही हो रहा था, वरना फ़ैन तो कब का ही लग चुका होता। और मैं मना भी कर दे रही थी कई बार कि किचन में ज़रूरत नहीं है ये वो। तो देखिए फ़ैन जो है लग चुका है और ये बैठे हैं किचन के स्लिप पे, देखिए महाराज जी बन के, इनका यही रहता है बस <laughs> कुछ ना कुछ नाटक करना है ताकि हम लोग इंटरटेन होते रहें, बोर ना हो। तो ये देखिए बन रही है आज हमारी पीतल के भगोने में खीर। और कल ना दूध बच गया था थोड़ा सा, तो मैंने सोचा चलो खीर ही बना लें। वैसे तो मैं अभी दूध जितना भी बच रहा है रोज़ डेली खूब खूब सारा दही जमा रहे हैं, और सभी लोग दही या फिर रायता, और मतलब गर्मियों में ना एक कटोरी दही या रायता कुछ लेना ही चाहिए रेगुलर दिन में, रात में ज़रूरी नहीं है, रात में तो वैसे भी दही नहीं खाना चाहिए। तो उसके बाद खीर मेरी बन चुकी है कंप्लीट पूरा। उसके बाद ये अभी मैं बना रही हूँ यहाँ पर छोले, क्योंकि इनको इनको मैंने एक दिन पहले सब्जी देने पे लेने के लिए भेजा है। एक दिन पहले ही हम लोग आए हैं तो सब्जी घर में थी नहीं कुछ भी, तो सब्जी लेने के लिए भेजा तो बस ये गिनी चुनी लेकर के आए, आलू टमाटर धनिया मिर्ची बस कुछ भी, मतलब वैसे लौकी तोरई कद्दू कुछ जो सब्जियां होती बैगन वगैरह कुछ भी नहीं लाए। तो फिर मेरे को मजबूरी में छोले गलाने ही पड़े। तो बस यहाँ पर मैं बना रही हूँ छोले, जिसके लिए मैंने इस तरह से मसाज प्याज टमाटर को छोटा छोटा चॉप करके ही मैं हमेशा बनाती हूँ। तो क्या होता है ना छोले अच्छे बन पाते हैं। और अभी टाइमिंग जो हो रही है वही ग्यारह के लगभग टाइम हो रहा है। तो बस ये बोले कि अभी मौसम ठंडा है और शाम को और ज़्यादा गर्मी होती है तो ला मैं पंखा लगा ही दूँ। और फिर क्या है ये ड्यूटी भाग जाएंगे तो फिर से डिले हो जाएगा। तो ये छोटे मोटे जितने भी काम है ये हम लोग खुद ही कर लेते हैं। और ये मतलब बिजली का थोड़ा बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हाँ बेसिक चीज़ें कर ही लेते हैं। तो क्यों फिर फालतू में पैसे खर्च करें उस चीज़ के लिए कि मैकेनिक को बुलाओ या कुछ करो। तो इन्होंने खुद ही अच्छे से फ़ैन को फिट कर दिया। और देखिए बातों बातों में हमारे बन गए हैं छोले। तो छोले आज जो बन रहे हैं एकदम पिंडी छोले बन रहे हैं, क्योंकि मेरे यहाँ इनको ना ज़्यादा जूस वाले छोले पसंद नहीं है और छोले मेन चीज़ इनको पसंद ही नहीं है। लेकिन जैसे कभी-कभी बन गए, अब घर में ये सब चीज़ें तो बनना ज़रूरी है क्योंकि बच्चों को तो हर चीज़ खिलाना ज़रूरी रहता है। तो बस ये बोल रहे थे कि सूखे सूखे बनाओ, बहुत ज़्यादा गीले नहीं, लपटे लपटे। तो देखिए एकदम पिंडी छोले बने हैं जो कि जिसका लुत्फ़ आप ले सकते हैं। और उधर बन चुके हैं चावल, और साथ में मैं बना लेती हूँ फटाफट से रोटियाँ। तो आप देख रहे हैं रोटी मेरी कितनी ज़्यादा सफ़ेद बन रही है आजकल, क्योंकि अब की बार ना मैंने गेहूँ नहीं मंगाए हैं।
और हर बार गेहूँ मंगा के उनको साफ़ करके अच्छे से पूरा पिसा लेती थी। और अभी जाना था अब की बार घर तो घर जाने से पहले आटा ही ले आए ये पैकेट वाला। तो पैकेट वाला आटा इतना ज़्यादा सफ़ेद होता है ना कि मतलब ऐसा लगता है जैसे मैदा खा रहे हैं हम लोग। और मुझे लगता है कि वो नुकसान भी करता है। तो देखिए थाली हमारी लग चुकी है और अभी वही साढ़े ग्यारह बज रहे हैं। तो आ जाइए आप भी हमारे साथ खाना खा लीजिए। और उसके बाद ना मेरे को बहुत ढेर सारे काम करने हैं, क्योंकि आपको पता ही है कि एक महीने के बाद घर से आओ तो फिर वापसी में ना बहुत सारा काम हो जाता है। और जाओ तो काम, आओ तो काम। तो शाम को लगाई थी मशीन, तो सारे कपड़े जो हैं पूरे सूख चुके हैं, तो उनको मैं आ, मतलब रात भर सूखे हवा में सूख जाते हैं। अभी तो कपड़े गर्मी चल रही है तो तो उनको उतार के मैंने बेड पे ऐसे पूरा ढेर लगा दिया था सुबह में। फिर मैंने सोचा ना खाना पीना होने के बाद मैं दोपहर में ये सारे काम कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं कर रही हूँ कपड़ों को घड़ी और घड़ी करके इनको अच्छे से पूरा सेट कर दूँगी, क्योंकि आपको पता ही है कि मेरे घर में जो है स्पेस कम है। और स्पेस तो मतलब जितना होता है फ्लैट में उतना ही है, लेकिन क्या है ना बहुत ज़्यादा अलमीरा वगैरह नहीं है, तो जो भी कपड़े होते हैं उनको फटाफट से ही घड़ी करके और सही जगह पे सेट करना होता है। ये नहीं कर सकते कि इधर डाल दें या उधर डाल दें। और ये इधर बैठे हुए कुछ फ़ोन चला रहे हैं, तो बस मुझसे बातें करते जा रहे हैं। और अंदर क्या होता है ना, दोपहर में बारह एक के बाद तो अंदर मतलब एसी में चले जाओ, उसके बाद तीन चार बजे से पहले निकलने का नहीं मन करता, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा पड़ रही है इधर भी और सभी जगह। तो बस बच्चों की ड्रेस वगैरह जो भी है सब अच्छे से क्लीन करके सब चीज़ें करके, क्योंकि क्या है ना यहाँ पर स्कूल भी खुलने वाले हैं, यहाँ पर ना जून में ही स्कूल खुल जाते हैं, वही ट्वेंटी या ट्वेंटी फर्स्ट तक मतलब जू जून में स्कूल खुल जाएंगे, तो उसकी भी प्रिपरेशन करनी है। और यहाँ पर Kavya जो है मेरा थोड़ा सा हेल्प कर रही है। और इसके बाद भी फिर मुझे और भी काम करते हैं करने हैं अभी किचन में, मतलब जो थोड़ा ग्रॉसरी वगैरह जो चीज़ें नहीं थी, वैसे तो घर में सामान सभी था, लेकिन ग्रॉसरी में कुछ चीज़ें नहीं थी तो ये लेकर के आए थे। तो बस वो सब चीज़ें मैं सोच रही हूँ अभी रख दूँ। आप देख रहे हैं कैसे टॉवल पड़े बेड पे, तो ये सभी लोग नहा नहा करके ना बस टॉवल फेंक देते हैं, ये सभी के घर की आदत है। और सुबह में सारा बेडशीट सब सही किया था, और ये चादर वगैरह फिर सिवाय ने खोल डाला। सिवाय जब कभी मस्ती में होता है ना तो उसका यही काम रहता है कि वो इधर फेंकेगा उधर फेंकेगा। तो बस यहाँ पर उसके बाद फिर मैं थोड़ी देर बैठी रही इनके साथ, और फिर उसके बाद फिर मैं यहाँ पर दालें वगैरह नमकीन जो भी बिस्किट सब चीज़ें आई हैं सबको सही जगह पे मैं रख दूँगी। क्योंकि क्या होता है ना, अगर कोई भी काम आप पेंडिंग छोड़ दो तो एक के बाद एक, एक के बाद एक, फिर आपका जो रूटीन है वो एकदम बिगड़ता चला जाता है। वैसे चीनी नहीं तो एक दो किलो थी, लेकिन मेरा क्या रहता है मैं एक्स्ट्रा ही मंगा करके रखती हूँ। कम से कम पाँच किलो चीनी तो घर में परमानेंट रहनी ही चाहिए कि कभी क्या स्वीट्स वगैरह कुछ बनाने का मन कर जाए या कुछ। तो क्या होता है ना, हमारे घर के आसपास ज़्यादा कुछ सामान मिल नहीं पाता, इसलिए हमें स्टॉक में ही सब चीज़ें रखनी होती हैं। तो कुछ नमकीन बिस्किट वगैरह सब उसके बॉक्स में रख दिया, और ये दालें वगैरह सब अभी ऐसे ही मैं रख दूँगी, क्योंकि मुझे ना कुछ डिब्बे वगैरह धुलने हैं जो खाली हो गए हैं, तो उसके बाद ही फिर मैं उसमें शिफ्ट करूँगी।
और यहाँ पर कुछ जैसे प्याज तो हमारे यहाँ भुसावल में मतलब महाराष्ट्र में, पूरे भुसावल में इस और महाराष्ट्र में सभी जगह सब लोग क्या करते हैं ना, इस सीज़न में प्याज वगैरह भर लेते दो दो तीन दिन बोरी ले लेते हैं और घर में ऐसे बेड के नीचे या कुछ ऐसे फैला लेते हैं। और क्योंकि क्या होता है ना, अभी इस सीज़न में सस्ता मिल जाता है, नया प्याज आता है जब, फिर उसके बाद महंगा मिलता है तो स्टॉक कर लेते हैं। लेकिन हम जो है ना, स्टॉक एक दो बार हमने किया तो मेरा क्या प्याज सड़ जाता है, क्योंकि हम लोग उतना ज़्यादा खाते नहीं हैं। और ये आप देख रहे हैं मैं रख रही थी तो ये मैं फ़िल्टर पानी का जो है उसको धुल के मैंने ऊपर रख दिया पैक करके अच्छे से, क्योंकि फिर कहीं सफ़र में जाएंगे तभी उसकी ज़रूरत पड़ेगी, उससे पहले नहीं, इसलिए। तो क्या है ना, किसी चीज़ में पैक करके रखो तो इतना ज़्यादा चिकनाई या धूल मिट्टी नहीं बैठती उसके ऊपर। तो बस वही मैं बता रही थी आपको प्याज के लिए। तो ये बोले कि मैं पाँच पाँच किलो ले आता हूँ तो दस पंद्रह किलो हम स्टॉक कर लेंगे। तो बस उतना हमारे लिए बहुत है, लेकिन जो बोरी आती है तीस पैंतीस किलो की, उतना हमें चलेगा नहीं। तो इस वजह से ही तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि हम लोग जो घर गए थे उधर आगरा या फिर कानपुर तो उधर से क्या क्या लेकर के आए हैं। तो आप देख सकते हैं लाफिंग बुद्धा और ये जो देख रहे हैं प्लांटर, ये हमने वहीं हुनर आर्ट से लिया है, ये सब चीज़ें। ये देख रहे हैं प्लांटर, ये भी हुनर हुनर आर्ट से लिया है। तो सब कुछ चीज़ें जो सही मिल रही थी तो हमने ले ली और इस तरह से। और ये कप आप देख रहे हैं, ये मैंने ख़रीदे नहीं है, ये मेरी दीदी ने हमको गिफ्ट किए हैं, लेकिन मैंने कहा आपको दिखा देती हूँ मैं ये भी। तो ये सुंदर लग रहे हैं ग्रीन टी वगैरह पीने के लिए बहुत अच्छे। और ये ट्रे जो कि उधर से ही ली थी, तो देख सकते हैं छोटी सी शॉपिंग है, बहुत ज़्यादा नहीं है। और साथ में हमने एक लिया है मैट्रेस, मतलब जो जैसे बेड के आगे या फिर सोफ़े के आगे डाल सकते हैं। तो उससे क्या होता है ना कि बेड वगैरह इतना ज़्यादा गंदा नहीं होता। ये पॉट आप देख रहे हैं बहुत सुंदर लग रहा है। तो ये देखिए, ये मैंने लिया है मैट्रेस। तो इसको ऐसे बेड के आगे इस तरह से सर्दियों में या फिर नॉर्मल भी डाल के रखना ही चाहिए। उससे क्या होता है ना, बेडशीट वगैरह जल्दी गंदी नहीं होती है। और हमारा आपका क्या है, बच्चों का घर होता है तो कुछ गंदा वगैरह सब बहुत जल्दी होता है। तो मैं इनको अपनी सही जगह पर लगा दूँगी। और देखिए सिवाय की मस्ती बदतमीजी, पूरा भर के बहुत देर घुमा है, बोल रहा मैं पागल हूँ, मैं पागल हूँ, मैं भूत हूँ, ऐसी उसकी नौटंकी चल रही। तो चलिए वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। और फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो।